Good morning children. Last class में हमने शाहंशाह अकबर को कौन सिखाएगा नामक पाठ का कुछ भाग यानी पहला पैराग्राफ हमने पढ़ा था। यह एक लोक कथा है। देखिए बच्चे, पहले पैराग्राफ से हमने जो कुछ पढ़ा है, अकबर कौन थे? मुगल बादशाह थे। अकबर के मंत्री कौन थे? बीरबल थे। अकबर क्या चाहते थे? सभी चीजों को पढ़ना चाहते थे अकबर। अपनी पढ़ाई के लिए अकबर ने क्या किया? अकबर ने अपने मंत्री बीरबल से पढ़ाई का सारा इंतजाम करने को कहा। बीरबल ने अकबर की पढ़ाई के लिए क्या किया होगा? देखिए बच्चे, आज के पैराग्राफ के द्वारा हम ये सीखेंगे बीरबल ने अकबर की पढ़ाई के लिए क्या किया होगा। देखिए बच्चे, ये आज का पहला पैराग्राफ है। देखिए, अगली सुबह जब शाहंशाह ने दरबार में प्रवेश किया तो उनका स्वागत एक विचित्र दृश्य ने किया। दरबार तरह तरह के लोगों से भरा हुआ था। वहां बच्चे और बुजुर्ग थे, गृहिणियां और धोबिनें थी, किसान और कचरा बीनने वाले थे, दुकानदार और लिपिक थे, मूर्ख और ज्ञानी थे, और भी न जाने कितनी तरह के लोग थे। देखिए बच्चे, इस पैराग्राफ में कुछ नए शब्द आ गए हैं। पहले हम वो देखें। शाहंशाह, शाहों का शाह है या बादशाह सम्राट, राजाओं का राजा, किंग ऑफ किंग्स, राजा राजराजन, राजाधिराजन। दरबार राजसभा राजमहल, बुजुर्ग एज्ड പ്രായമുള്ളവർ, ബൂഢേ ലോഗ്, ഗൃഹിണിയാം ഹൗസ് വൈഫ് വീട്ടമ്മമാർ, ധോബിനെയും വാഷർ വുമൺസ് അലക്കുകാരികൾ, കച്ര ബീനിനെ വാല റാക്ക് സോർട്ടേഴ്സ് ചപ്പുചവറുകൾ പെറുക്കുന്നവർ, ലിപിക് ക്ലർക്ക്, മൂർഖ് ഫൂൾ, ജ്ഞാനി ലേൺഡ് അറിവുള്ള.
अब देखिए बच्चे, अगली सुबह राज दरबार कई प्रकार के लोगों से भरे हुए थे। वास्तव में यह एक विचित्र दृश्य था। तो कई प्रकार के लोगों से हाँ भरे हुए थे। देखिए इसी प्रकार इसी प्रकार के अनेका अनेक लोग वहाँ आ पहुँचे थे। इन लोगों को हाँ बीरबल वहाँ लाया था। तो राज दरबार किन किन लोगों से भरा हुआ था? राज दरबार बच्चे और बुजुर्ग, गृहणियां और धोबिने, किसान और कचरा बीनने वाले, दुकानदार और लिपिक, मूर्ख और ज्ञानी आदि लोगों से ये अकबर बादशाह का दरबार अगले सुबह में भरा हुआ था। तो अगले पैराग्राफ देखिए, इन सबका क्या मतलब है? शाहंशाह गरजे, मैंने तुमसे ऐसे लोगों को लाने के लिए कहा था जो मुझे कुछ सिखा सके, और तुमने मेरा महल राज्य की आधी जनता से भर दिया। अब जवाब दो। तो अगली सुबह में बच्चे देखिए, अगली सुबह में राजमहल कई प्रकार के लोगों से भरा हुआ था और यह देखकर बादशाह अकबर कोपिष्ट हो गए थे, नाराज हो गए थे। उन्होंने गरजा, बादशाह देखो, बादशाह हाँ गरज कर कोपिष्ट होकर कहा, क्या कहा? मैंने तुमसे ऐसे लोगों को लाने के लिए कहा था जो मुझे कुछ सिखा सके, अकबर को कुछ पढ़ा सके, पढ़ाने के लिए कुछ लोगों को कहा था। लेकिन अब देखो, राज्य की दरबार, राजा महल में अकबर बादशाह के राज्य की आधी जनता से, आधी जनता, आधी का मतलब हाफ, जनता मीन्स पीपल्स, लोग, आधे लोग से भर दिए। अब जवाब दो। तो वो कोपिष्ट होकर गरज कर हाँ बाद बीरबल के सामने बादशाह खड़े हो गए। देखिए बच्चे, बादशाह गरजे या कोपिष्ट हो गई, क्यों? इसलिए कि अपना राजमहल राज्य के आधी लोगों से भरा था, आधी लोगों से भरा था। अभी देखिए, लोगों को कौन लाया था, क्यों लाया था? लोगों को बीरबल लाया था। क्यों? क्योंकि अकबर को सिखाने के लिए लाया था। तो बच्चे अगला प्रश्न देखिए, बीरबल समाज के विभिन्न प्रकार के लोगों को दरबार में बुला लाया, कारण क्या होगा?
एक व्यक्ति सब कुछ सिखा नहीं सकता। दरबार में मौजूद हर व्यक्ति दूसरों को कुछ न कुछ सिखा सकता है। ये बात अकबर को समझाने के लिए बीरबल ने ऐसा किया था, क्योंकि बच्चे सबको मालूम है, हमको मालूम है, तुमको मालूम है कि ये बीरबल एक चतुर आदमी है। चतुराई के लिए वे बहुत प्रसिद्ध है। देखिए बच्चे, शेष भाग में क्या हो गया तो अगले क्लास में हम देखेंगे ये बीरबल की चतुराई या किसी प्रकार बीरबल ने अकबर को सारी बातें समझा दिया, सिखा दिया। हम देखें अगले क्लास में। अच्छा बच्चे, धन्यवाद।